सेटी साब सू सुवागतम बताएं सर आपकी आज की पहली पिक गुड आफटून डिपान सू अनिल जी पिक देने के पहले आपको बहुत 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 बढ़ाई अनिल जी बहुती जबर्दस स्टॉक ऑफ दे एर दिया आपने इस बार अनिल जी ओ एफसेस में धुआदार कि यह और अची रिजल पेश किया तो कंचिको अनिल मार्केट को दिनिवालमा कि बीच्छा है मूर अच्छा है और अच्छा है और दिनियू थैंक्यू आपको भी सरी साफ जी बनाएं सर्व बिल्कुर आनिल जी आज का जो मेरा पहला स्टॉक है जिसमें खरीदारी करने की सला है स्टॉक का नाम है पहली बारी कवर कर रहा हूं एसके ऑटो इसका नाम है आस्क ऑटो 290 के लेवल्स पर अभी ट्रेड कर रहा है पहले इसके शॉट टर्म टागेट है 310 रुपे के सोला इनके प्लांट से अक्रॉस फाइव स्टेट्स इन इंडिया जिसमें एक प्लांट तो अभी हाली में भिवाडी राजिस्तान में इन्होंने शुरू किया तो उसका असर आने वाले कौर्टर के रिजल्स में देखने को मिलेगा पकि जबर्दास क्लाइंट लिस्ट है बजाज, सुजुकी, रोयल एंफिल्ड, यमाहा इन सब को कटर करती है और इस कंपनी के दो तीन ग्लोबल मनुफेक्टर के साथ टेक्नोलोजी लाइसंसिंग अरेंजमेंट्स है एक जैपनीज मनुफेक्टर है जिसके साथ इनका ब्रेक्शू तो विलेड्स के लिए ब्रे यह पर तो इस तरह की कंपनी और अचकल इनका फोकस इलेक्रिक वेहिकल सेग्मेंट में भी है हाली का इप यह आया था दो सो ब्यासी में और वहां से स्टॉक की लिस्टिंग अच्छी हुए थी आइप यह को जबर्दस रेस्पांस मेरा था 51 टाइम सब्सक्राइब हुआ पंदर नमबर को यह लिस्ट हुआ था और उसके बाद वहां से यह बजार की गिरावट के साथ करेक्ट हो के आई पयों के आसपास के लेवल पे अवेलेबल है मुझे लगता बिल्कुल खरीजारी करने का मौका है फंडमेंटल बहुत ही मजबूत है रिटर्न एक्विटी आराउंड 19-20% एफाई दियाई में भी अच्छे नाम है गुल्मेंसाइक से टाता है तो खरीजारी करने की सलाह है एसके ऑटो माफ टारगेट ऑफ ट्री वान जिरो स्टॉप लोस टार्गेट खरीडे आस्क ओटो बदाएंसर दूसरा स्टोक अन्जी आज का जो दूसरा स 154 का बारत के लीडिंग इंफरस्ट्रुक्चर और कंस्ट्रक्शन कंपनी है जो की रोड्स, बिल्डिंग्स, इवन रेल्वेइस, सिटी गास दिस्रिबूशन प्रजेक्स, पावर एपीसी प्रजेक्स इस तरह के सेग्मेंट्स परेट करती है आप कंपनी के पास एक जबर फर्णामेंटल बहुत अच्छे है, रिटर्न एक्विटी इस 21 परसेंट, एक बहुती अच्छे मार्जिन्स पे अपरेट करती है कंपनी, ऑपरेडिंग प्रफिट मार्जिन्स आप क्लोस टू 22 परसेंट और FISDI भी अच्छी खासी 22.9 परसें इस्सेदारी रखते जिसमें HDFC है, अकेला 9.1% स्टेक ओन करता है, फिर कोटक है, नपॉन है, फ्रेंक्लिन है, और इवन 3P इंडिया जो प्रसान जेन जी का फंड है, उन्होंने भी इसमें खरीडारी करी है, सेप्टेंबर तिमाई भी बहुत जबरदस्ती, 118 करोड का पैट रिपोर्ट किया, जो भी कमफर्ट आता है, मुझे लगता है, स्टॉक को करेंट लेवस पर खरीडना चीए, शॉट टर्म टारगेट है 175 का, स्टॉपलोस है 154, तो यह है आपके लिए 175 के टारगेट, 154 के स्टॉपलोस का अशोका बिल्ट कौन, और टारगेट 310, 285 का स्टॉपलोस, आस्क ऑट साथ जुड़ने के लिए और अपनी कॉल शेर करने के लिए,